दोस्तों, क्या आप दूसरों के दुख दर्द समझने वाले हरजिंदर सिंह जी के बारे में जानते हैं? कहते हैं किसी के जीवन की रक्षा करना, किसी को समय पर जीवन दान देना सबसे पवित्र काम माना जाता है, ईश्वर की बंदगी मानी जाती है और ये काम वही इंसान कर सकता है जो बिना किसी लालच या वाहवाही के बस चुपचाप खुदा के बंदों की भलाई चाहता है। दिल्ली की व्यस्त सड़कों पर अक्सर छिहत्तर साला हरजिंदर सिंह जी को ऑटो एम्बुलेंस चलाते हुए और घायल लोगों की मदद करते देखा जा सकता है। हरजिंदर जी ने ये काम बिना किसी फीस के 1964 से करना शुरू किया था और वो हमेशा अपने ऑटो में फर्स्ट एड बॉक्स रखते हैं, पता नहीं कब किसे कहाँ इसकी ज़रूरत पड़ जाए। हरजिंदर जी का परिवार उन्हें ऑटो ड्राइविंग छोड़कर आराम से घर बैठने की सलाह देता है, तो हरजिंदर जी कहते हैं कि मैं अपने बच्चों के आगे हाथ नहीं फैलाना चाहता। दूसरा, वो जानते हैं कि घर बैठा तो शरीर को आलस रूपी जंग लग जाएगा। हरजिंदर जी कहते हैं कि लोग उनका नंबर अक्सर अपनी गाड़ियों पर लिख लेते हैं ताकि अगर भगवान ना करे किसी का एक्सीडेंट हो जाए तो ज़रूरतमंद लोग उन्हें फ़ोन करें और वो झट से अपना ऑटो एम्बुलेंस लेकर वहाँ पर पहुँच जाएं। हरजिंदर जी खुद की जेब से पैसे खर्च कर लोगों के घरों तक ज़रूरत की दवाइयाँ भी पहुंचाते हैं जब लोग उनको फ़ोन घुमाते हैं। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने हरजिंदर जी की सराहनीय कामों को सम्मान देते हुए दिल्ली ट्रैफिक पुलिस में ट्रैफिक पुलिस वार्डन बनाया और कई प्रशंसा पत्रों से नवाजा। हरजिंदर जी बताते हैं उन्हें लोगों की भलाई का जाग उनके पिता से लगा, जो भाई कन्हैया संस्था के सदस्य थे, जो नर को ही नारायण मानते थे और जनमानस की सेवा करते थे। ऐसे सूझवान, दयामय, दूसरों के दुखों तकलीफों को समझने वाले और कम करने वाले हरजिंदर जी को हमारा शत शत नमन।